हेलो फ्रेंड, study adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो है हम 16 फरवरी 2014 का SSC MTS का जो पेपर हुआ था उसका सेकेंड शिफ्ट जो है हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन, इसके बाद के जो भी वीडियो आएंगे उसमें मैथ, रीजनिंग और सब चीज डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद प्ले लिस्ट एक बार जरूर चेक करें। उसमें मैथ, वोकैब, सारे वोकैब कवर है जितने भी एग्जाम में हुए थे, मैथ, वोकैब, जीएस, इकोनॉमिक्स पूरा कवर है। ऐसे बहुत सारे प्लेलिस्ट है जो आपके काम की हो सकती है। आपको कोई डाउट हो, कोई भी कमेंट हो, कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप नीचे क्वेश्चन बॉक्स में कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन था, कौन सी पंचवर्षीय योजना केवल चार वर्ष की थी? तो देखिए, जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी आपकी 1961 से छियासठ के बीच में थी। उसके बाद चौथी जो थी उन्नीस सौ उनहत्तर से 1974 के बीच थी। तीसरी चौथी में इतना गैप क्यों है? प्लान हॉलीडे की वजह से योजना अवकाश हुआ था तीन साल के लिए, तीन कंटिन्यू टर्म में। इसके बारे में हम इकोनॉमिक्स में डिस्कस करेंगे। पांचवी योजना जो चालू हुई थी वो उन्नीस सौ चौहत्तर से 79 के बीच में हुई थी और सातवीं जो है 1980 से 85 के बीच में। तो आप लोग देख रहे होंगे जितने भी ऑप्शन दिए हैं उसमें पांच पांच वर्ष की योजना है। लेकिन पांचवी पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ था जिसका उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन के साथ आत्मनिर्भरता प्राप्त करना। क्या उद्देश्य था? गरीबी आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, ये इसका उद्देश्य था। इसमें क्या हुआ था, 1978 में जनता सरकार आ गई थी। कौन सी गवर्नमेंट आ गई थी? जनता गवर्नमेंट आ गई थी, जनता सरकार, जिसकी वजह से 1978 में ही पांचवी पंचवर्षीय योजना को क्या कर दिया गया था, बंद कर दिया गया था। इसलिए जो चार साल का जो क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर होगा फिफ्थ, पांचवी पंचवर्षीय योजना। उत्पादन गुणक के न्यूनतम भुगतान को क्या कहते हैं? देखिए, minimum payment to factor of production is called. तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की बात कर रहा है कि हम जहां पे भी कोई चीज प्रोडक्शन, प्रोडक्ट बनाते हैं, कोई चीज प्रोड्यूस करते हैं, उस चीज की बात कर रहा है। क्वासी रेंट, आभासी लगान जो है ये शॉर्ट टर्म फायदे में इसकी बात करते हैं। जब हमें कहीं शॉर्ट टर्म प्रॉफिट होता है तो वहां पे क्वासी रेंट, आभासी लगान की बात करते हैं। मजदूरी रेंट, जब कोई हम वर्क करते हैं, कोई चीज प्रोड्यूस नहीं करते, कोई काम करते हैं, उसके थ्रू जो हमें भी पेमेंट मिलता है वहां पे मजदूरी होता है। ट्रांसफर पेमेंट, अंतरण भुगतान, जब हम पेमेंट को ट्रांसफर करते हैं, इधर से उधर करते हैं, तो बचा कौन? वेजेस, किराया। उत्पादन गुणन के न्यूनतम भुगतान को हम क्या कहते हैं? वेजेस कहते हैं, किराया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहाँ स्थित है? इसरो कहाँ स्थित है? तो इसरो आपका जो है बैंगलोर, कर्नाटक के अंदर स्थित है। इसका जो मेन ब्रांच है, वैसे तो इसके कई ब्रांच है, आपके देहरादून में दो ब्रांच हैं, अहमदाबाद के अंदर तीन हैं, तो इसके ऑप्शन से तो कोई भी मैच नहीं हो रहा। सही ऑप्शन जो है बैंगलोर होना चाहिए था, कर्नाटक। इसरो के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसकी स्थापना 1969, सॉरी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है विक्रम साराभाई जो थे उन्होंने की थी। किसने की थी? विक्रम साराभाई, साराभाई ने की थी। प्रेजेंट में इसके जो हेड है ए एस किरण कुमार, जो प्रेजेंट में हेड डायरेक्टर जो भी कर लीजिए वो है ए एस किरण या चेयरमैन ए एस किरण कुमार हैं। और इसरो का जो भारतीय स्पेस एजेंसी है उसका मोटो क्या है? मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। तो इसका मोटो है मानव जाति की सेवा में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ISRO Indian Space Research Organisation was formed in the year. ISRO भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का गठन वर्ष अभी मैंने बताया क्या है, 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर। आंसर होगा उन्नीस सौ उनहत्तर। आभासी लगान परिघटना क्वासी रेंट इज द, तो इसके पहले ये डिस्कस किया था, शॉर्ट टर्म की ये परिघटना है क्वासी रेंट, मीन्स अल्प आयु में ज्यादा, अल्प मतलब कम समय में ज्यादा फायदा होना। जैसे आप जॉब करते हो, आपको पर डे का कुछ न कुछ मिलता रहता है, लेकिन होली में छुट्टी हुई उसके लिए आप जॉब करने जाओ तो थोड़ा सा अधिक मिलता है। तो जो ये शॉर्ट टर्म प्रॉफिट होता है, शॉर्ट टर्म फिनोमेना होता है, वो क्वासी रेंट है। Quasi rent is a short term phenomena. आभासी लगान जो है एक अल्पावधिक परिघटना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? देखिए, भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। पहले ऐसे नहीं था। क्या हुआ 1982 में, 1993 में और 1998 में, तीन साल ऐसे थे जब जजों ने बहुत ज्यादा विवादित फैसला दे दिया था, और उसके बाद से जो जजों की देख रेख, मतलब जजों के ऊपर एक जो पॉइंट है वो प्रेसिडेंट का है कि भारतीय उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति केवल प्रेसिडेंट ही करेंगे। राइट, ड्यूटी क्या है? अधिकार, कर्तव्य कहां पे निहित है? अधिकार जो है कर्तव्यों में निहित है। राइट इंप्लाइज ड्यूटीज। अब निहित है, निहित है ऐसा क्यों? बाधित है, अनुदेशित या विरोध करता है ऐसा क्यों नहीं? देखिए बात समझने की कोशिश कीजिएगा, ऐसे क्वेश्चन बहुत से टिपिकल होते हैं। धर्म, आपने नाम सुना होगा धर्म, और आप किसी धर्म को मानते भी होंगे, किसी न किसी धर्म को जरूर मानते होंगे। तो जब आपको धर्म को मानने का अधिकार है तो आपका कर्तव्य क्या बनता है? आपको जब धर्म को मानने का अधिकार है तो आपको कर, आपका कर्तव्य बनता है कि आप दूसरे को भी उनको अपना धर्म मानने का अधिकार दें, ये आपका कर्तव्य होता है। तो इससे हमें पता चलता है कि जो धर्म राइट है, अधिकार जो है वो कर्तव्यों में निहित है, क्योंकि जो भी आपका अधिकार है वो आपका कर्तव्य बनता है कि दूसरे को भी उसका अपना अधिकार मानने दे।
सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया था? तो ये तो सबको पता होगा कि सत्याग्रह शब्द जो है गांधी जी ने निर्माण किया था सत्याग्रह का। गांधी जी ने सत्याग्रह शब्द का निर्माण किया था और उन्होंने इसका यूज़ भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन और दक्षिण अफ्रीका में भारतीय अधिकारों के संघर्ष के लिए भी बहुत ज़्यादा किया था। अब देखते हैं भारतीय वन सेवा की स्थापना कब की गई? तो भारतीय वन सेवा की स्थापना जुलाई एक उन्नीस को की गई थी। देखिए, अखिल भारतीय सेवा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत तीन सेवाओं की स्थापना की गई है, जिसमें से भारतीय वन सेवा एक है। क्या है? अखिल भारतीय सेवा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। उन्नीस सौ इक्यावन के तहत जुलाई एक उन्नीस को भारतीय वन सेवा की स्थापना की गई थी। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? देखिए, चार अमेंडमेंट है, चारों अमेंडमेंट के बारे में देख लेते हैं थोड़ा थोड़ा 71 देखिए 71 में क्या हुआ था, इसके द्वारा जो संविधान की आठवीं अनुसूची में तीन और भाषाएँ 71 में संविधान के आठवीं अनुसूची में आपकी क्या है, लैंग्वेज है, तो इसमें तीन और लैंग्वेज ऐड कर गई कर दी गई थी। कौन कौन सी? मणिपुरी, मणिपुरी, नेपाली तथा कोंकणी, ये तीनों ऐड हो गई थी संविधान में सेवेंटी फ़र्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा। कौन कौन सी? मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी। 72 में क्या हुआ था आपका? 72 ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी सुन लीजिए। इसके द्वारा जो है लोकसभा तथा राज्यसभा के जो निर्वाचन क्षेत्र के सीमांकन के लिए परिसीमन आयोग की गठन की व्यवस्था की गई। तो इससे क्वेश्चन बस सिंपल आता, परिसीमन आयोग किस अमेंडमेंट में गठन किया गया था? तो परिसीमन आयोग जो है 72 अमेंडमेंट में गठन किया गया था। 72 अमेंडमेंट हुआ था उन्नीस सौ बानवे में और 71 संशोधन भी उन्नीस सौ बानवे में ही हुआ था और 73 संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। ठीक है, और इसके द्वारा संविधान में भाग नौ, भाग नाइन तथा अनुच्छेद 243 से लेके 243 र है, आप इसको इंग्लिश में समझ लीजिएगा, इंग्लिश में कोई और वर्ड होगा, और ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़कर देखिए पार्ट नाइन जोड़ा गया था, इलेवन अनुसूची जोड़ी गई थी, पार्ट नाइन इलेवन अनुसूची जोड़ के संपूर्ण भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई थी। तो क्वेश्चन हमसे यही है कि पंचायती राज की स्थापना किस अमेंडमेंट के द्वारा किया गया था, तो वो कौन सा आंसर होगा आपका? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1993।
74 अमेंडमेंट जो भी है आपका 1993 में ही हुआ था और इसमें पार्ट नाइन जो जोड़ा गया था उसी के अंदर एक पार्ट और जोड़ दिया गया नाइन क करके और अनुच्छेद ड़ से त यच बढ़ा दिया गया। तो ये ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। और बारहवीं अनुसूची जोड़ा गया था। कौन सी? ग्यारहवीं के बाद बारहवीं अनुसूची जोड़ के नगरीय स्थानीय शासन को संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया गया। कौन से? म्युनिसिपालिटी। म्युनिसिपालिटी आपने सुना सुना ही होगा, नगरीय स्थानीय, हिंदी में क्या कहते हैं? नगरीय स्थानीय शासन। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से? सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर, दोनों 93 में हुए थे। सेवेंटी थर्ड में पार्ट नाइन जोड़ा गया, इलेवन अनुसूची पंचायती राज को ऐड किया गया। 74 में क्या हुआ था? पार्ट नाइन क जोड़ा गया, ट्वेल्व अनुसूची और नगरीय स्थानीय शासन म्युनिसिपालिटी को जो है संवैधानिक संरक्षण प्रदान किया गया। निम्नलिखित में से किसको भारत का तोता कहते हैं? देखिए, अमीर खुसरो जी को हम भारत के तोता के नाम से जानते हैं। थोड़ा सा अमीर खुसरो के बारे में जान लेते हैं। इनका जन्म जो है यूपी में एटा ज़िले में हुआ था। यूपी के अंदर, यूपी के अंदर एटा ज़िले में पटियाली गाँव में, पटियाली गाँव के अंदर हुआ था। कब हुआ था? बारह सौ तिरपन में हुआ था और इनको तोताए हिंद, तूती ए हिंद की उपाधि दी गई थी। उस समय तूती ए हिंद बोला जाता था, इस समय तोताए हिंद बोला जाता है। इन्होंने फारसी कविता का भारतीकरण प्रारंभ किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसने फारसी कविता का भारतीकरण किया था? तो अमीर खुसरो खुसरो ने फारसी कविताओं का जो है भारतीकरण किया था। इनकी शैली के बारे में क्वेश्चन आता है तो इनकी शैली सबक ए हिंद या भारत की शैली कहलाती है। किसकी शैली भारत की थी, भारत की शैली किसकी थी पूछता है तो आंसर होता अमीर खुसरो। और इसको उस समय क्या बोला जाता था? सबक ए हिंद। सबक ए हिंद से ज्यादा क्वेश्चन नहीं आता, ज्यादा क्वेश्चन तो भारत की शैली से ही आता है। और सल्तनत काल के सर्वश्रेष्ठ संगीतक कौन थे? तो वो अमीर खुसरो ही थे, सल्तनत काल के सर्वे सर्व, सर्वश्रेष्ठ संगीतक। और इनकी सबसे फेमस जो इन्होंने रचनाएँ लिखी थी उसमें सबसे प्रसिद्ध तो सबको पता होगा तुगलकनामा। कुछ और हैं उन्हें आप देख लीजिए, नू सिपेहर, देवल और रानी ख्रिचका जिसको आसिका भी कहते हैं, इन्होंने लिखा था। इनके गुरु जी थे, इनके बारे में क्वेश्चन आता है निजामुद्दीन औलिया। अमीर खुसरो के गुरु कौन थे? निजामुद्दीन औलिया। और इन्होंने अमीर खुसरो को तुर्किल्लाह की उपाधि दी थी, तुर्किल्लाह की जो है उपाधि दी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत किस किस वायसराय के काल में स्वतंत्र हुआ? तो भारत जो है माउंटबेटन के काल में स्वतंत्र हुआ। तो कभी-कभी क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि स्वतंत्रता से पहले आखिरी वायसराय कौन थे? माउंटबेटन थे। स्वतंत्रता के बाद पहले वायसराय कौन थे? पहले विदेशी वायसराय कौन थे? माउंटबेटन थे। तो ये क्वेश्चन आ जाता है। रूसी क्रांति कब हुई थी? देखिए रूसी क्रांति आपकी जो हुई थी 1917 ईस्वी में हुई थी।
1917 एडी में हुई थी। इसके बाद क्वेश्चन आता है, कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा कौन थे? कनिष्क थे। थोड़ा सा कुषाण वंश के बारे में जान लेते हैं। जो इस समय के आधुनिक विद्वान है, वो कुषाणों को यूची जाति से मानते हैं। किस जाति से मानते हैं? यूची जाति से। और यूची जाति जो पाई जाती है, वो चीन के गोबी प्रदेश में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? चीन में पाई जाती है। चीन में एक स्थान है गोबी नाम का प्रदेश है, उसके अंदर जो है यूची जाति पाई जाती है। तो कुषाण को आधुनिक विद्वान वहीं के नागरिक मानते हैं। और कुषाण वंश का संस्थापक जो था वो है कुजुल कडफेसिसेस। कुजुल कुजुल कनफिसेस। भारत के कुषाण वंश के समय भारत के अंदर जो है सोने की सर्वाधिक सिक्के जारी करने वाले विम कंठफिसेस थे, जो कुजुल कंठफिसेस के बाद जो है गद्दी पे बैठे थे। कौन? विम कडफिसेस। अब बात करते हैं कुषाण वंश के सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क के बारे में। बहत्तर ईस्वी में कनिष्क कुषाण वंश के साम्राज्य का शासक बना। कब बना? 72 ईस्वी में। और इसके छह साल बाद ही 78 में इन्होंने अपना एक संवत प्रचलित किया, जिसका नाम क्या रखा? शक संवत। तो शक संवत किसने प्रचलित किया था? कनिष्क ने। कनिष्क कुषाण वंश के शासक थे और कब प्रचलित हुआ था? 78 ईस्वी में ये जो है चालू हुआ था। कनिष्क के समय ये एक बहुत बड़ा काम हुआ था, चतुर्थ बौद्ध संगीत। चतुर्थ बौद्ध संगीत जो है कुंडल वन में, कश्मीर के कुंडल वन में जो है किया गया था और इसकी अध्यक्षता जो है किसने की थी? वासुमित्र ने की थी। क्या हुआ था? फोर्थ बौद्ध संगीत हुआ था। कहाँ पे फोर्थ बौद्ध संगीत हुआ था? कश्मीर के कुंडलवन में। किसके समय में? कनिष्क के समय में। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? वासुमित्र ने। कनिष्क को हम लोग द्वितीय अशोक के नाम से भी जानते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कनिष्क को हम लोग द्वितीय अशोक के नाम से भी जानते हैं। दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुषाण वंश से पूछा जाता है कि कनिष्क के समय राजधानी कौन कौन सी थी? तो पहली राजधानी थी पुरुषपुर। पुरुषपुर इस समय पेशावर के नाम से जाना जाता है। पहले पुरुषपुर के नाम से जाना जाता है, इस समय पेशावर के नाम से जाना जाता है। और दूसरी राजधानी थी मथुरा। दो कला इनके राज्य में विकसित हुई थी, एक गांधार कला, दूसरी मथुरा कला। गांधार शैली और मथुरा कला शैली। कौन कौन सी? गांधार शैली और मथुरा कला शैली, दो शैली या कला विकसित हुई थी। वर्तमान दौलताबाद जहाँ मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया, किसके समीप है? तो वर्तमान दौलताबाद आपका औरंगाबाद के समीप है, औरंगाबाद आपका महाराष्ट्र के अंदर है। तो इसका आंसर क्या होगा? औरंगाबाद।
किस भारतीय राज्य को चाय के उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है? देखिए, चाय के उत्पादक राज्यों में सबसे पहला नाम आता है असम का। असम में बहुत ज्यादा चाय उत्पादन की जाती है। उसके बाद पश्चिम बंगाल, लिख लेते हैं यहाँ पे, पहले नंबर पे आपका असम, फिर वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद केरल और कर्नाटक प्रमुख हैं। कौन कौन से? केरल एंड कर्नाटक। अब अगर इसको नंबरिंग करें तो सबसे ज्यादा Assam, then West Bengal, then Tamil Nadu, then Kerala and then Karnataka. तो इसमें से छत्तीसगढ़ तो नहीं है, तो छत्तीसगढ़ में चाय का उत्पादक राज्य नहीं माना जाता है। तो आप ये याद कर लीजिएगा, कभी-कभी क्रम काउंटर भी पूछ सकता है कि सबसे ज्यादा चाय सेकंड नंबर पे कहाँ होती है। तो सेकंड नंबर पे सबसे ज्यादा चाय भारत के अंदर वेस्ट बंगाल के पास होती है। भारत में सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? देखिए, इसका आंसर आपको देना है, लेकिन इन ऑप्शन में नहीं देना है। आपके पास ऑप्शन है तिब्बत का पठार। पहले तो आपको पता करना है कि ये भारत से टच है कि नहीं, भारत के अंदर थोड़ा सा भी है कि नहीं है। सेकंड आपको ऑप्शन मिलेगा लद्दाख का पठार एंड थर्ड ऑप्शन मिलेगा डिकन दक्षिणी पठार। तो इन तीनों से आपको बताना है कि भारत के अंदर सबसे ऊंचा पठार कौन सा है और इसको आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। गर्म शुष्क मौसम के दौरान भारतीय उपमहाद्वीपों पर निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में न्यूनतम दाब रहता है? देखिए, अगर हम भारत का मैप बनाएं, मैप अच्छा तो नहीं बनता है, फिर भी देख लीजिए, ऊपर का मैप नहीं बनाते, इतने समझ में आ जाएगा आपको। अगर देखिए इस क्वेश्चन में पहले पूछ रहा है निम्न दबाव, lower pressure, low pressure, low pressure means high rain, जहां निम्न दबाव रहेगा वहां पे बरसात ज्यादा होगी। तो अगर आप ऑप्शन देखते हैं तो आपको आंसर मिल जाता है पश्चिमोत्तर भारत में सबसे ज्यादा वर्षा होती है, इसलिए यहाँ पे निम्न दबाव होगा। आपको ज्यादा समझने की जरूरत नहीं, आप तुरंत आंसर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अगर इस चीज को आपको समझना है कि गर्म शुष्क मौसम के दौरान भारतीय उपमहाद्वीपों पर निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में न्यूनतम दाब रहता है। देखिए, तो जब गर्मी पड़ता है तो यूपी में, यूपी के आसपास आपको मिल जाएगा पठार, थार का पठार, सॉरी मरुस्थल, थार का आपको मरुस्थल मिल जाएगा। उसकी वजह से यहाँ पे गर्मी बहुत ज्यादा पड़ती है और यहाँ पे लो प्रेशर बनता है। तो यहाँ से हिंद महासागर से मानसून उठता है और यहाँ होते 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 लो प्रेशर के पास जाता है। लेकिन यहाँ से कुछ और मानसून आते हैं जो इसे नॉर्थ वेस्ट इंडिया की तरफ ले जाते हैं और वहां पे सबसे ज्यादा लो प्रेशर होता है, जहां पे बहुत ज्यादा भारी वर्षा होती है। तो अगर आपको ये उत्तर भारत के आसपास का एरिया देता तो यहाँ पे भी हो सकता था, लेकिन ऑप्शन में क्या है, पश्चिमोत्तर भारत, नॉर्थ वेस्ट इंडिया। तो हम आंसर टेक करेंगे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में गर्म शुष्क मौसम के दौरान न्यूनतम दाब रहता है, हाई रेन होता है, low pressure high rain. Panama नहर का निर्माण किसने किया था? देखिए, पनामा नहर का निर्माण अठारह सौ इक्यासी में स्टार्ट हुआ था, फ्रांस ने स्टार्ट कराया था 1881 में फ्रांस ने। लेकिन क्या हुआ फिर फ्रांस में भुखमरी फैल गई और बहुत सारी बीमारी होने लगी, इसलिए फ्रांस ने इसको क्या कर दिया, स्टॉप कर दिया, बंद कर दिया। उसके बाद 1904 में संयुक्त राष्ट्र ने 1904 में संयुक्त राष्ट्र ने पनामा नहर का निर्माण स्टार्ट कराया और 15 अगस्त 1914 ऑफिशियल डेट है, उस दिन ये कंप्लीट हुआ। तो हम आंसर क्या करते हैं, 15 अगस्त 1914 पनामा नहर का निर्माण हुआ था। पनामा नहर से एक और क्वेश्चन आता है कि ये किन दो महासागरों को जोड़ती है, तो ये अटलांटिक, अटलांटिक और प्रशांत महासागर को पनामा नहर जो है जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में प्रायद्वीप नदी के संबंध में सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? तो कि ऑप्शन है महानदी। महानदी का जो निकास बेसिन है वो 442 की केएम के रेंज मीटर, महानदी का जो निकास बेसिन है 442 के रेंज पे है। गोदावरी, गोदावरी आपकी कहाँ से निकलती है? देखिए महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है। महाराष्ट्र के नासिक जिले के पश्चिम घाट से, जिसको त्र्यंबकेश्वर के नाम से जानते हैं, ये वहां से निकलती है, त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और इनकी हाइट जो है 920 है। कृष्णा, कृष्णा नदी जो है अ, महाबलेश्वर से निकलती है। कहाँ से? महाबलेश्वर, महाबलेश्वर के उत्तर से निकलती हैं और उनकी हाइट क्या है? One three three seven, one three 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 seven है, तेरह सौ सैंतीस मीटर की ऊंचाई पर है, ये सब मीटर है। और नर्मदा नदी जो है एमपी से निकलती है। कहाँ से? एमपी से अनूपपुर जिला है एक, अनूपपुर जिला में एक स्थान है अमरकंटक, और इनकी हाइट क्या है? 1057 मीटर। तो सबसे ज्यादा हाई बेसिन पे कौन सी है? कृष्णा नदी, महाबलेश्वर से 1337 मीटर से। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। अपने फेसबुक वाल पे जरूर शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you friends.